सर्जरी हुई है। मेरे आँख के अंदर चोट लगी है। मेरे हाथ।
हेलो एवरीवन, सभी लोगों को तो बहुत ही बुरी न्यूज़ है ना जो सुनने को मिली है। तो गाइस आप सभी लोगों ने ये न्यूज़ सुन भी चुका होगा पारस के बारे में। पारस को इतनी बुरी तरह से पीटा गया है, वो भी उसके घर में घुसकर। ओ my God, इतनी हिम्मत यार, देखकर बहुत ही बुरा फील लगा, बहुत ही बुरा। पारस को जिसने भी मारा है ना, उसके अंदर दिल नहीं है क्या? वो इंसान नहीं है, उससे उसे दर्द नहीं होता? अगर उसे इस तरह से पीटा जाएगा तो क्या होगा उनका? ओ my God, कौन इसे बुरी तरह से मारता है यार। यार जिसने भी ऐसा किया है ना, मैं चाहती हूँ जल्द से जल्द वो पकड़ा खाए और उससे बहुत ही पनिशमेंट मिले। दिल से बद दुआ है। तो गाइस आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मैंने डिस्क्रिप्शन पर पारस की जो वीडियो की लिंक है वो मैंने शेयर की है। प्लीज़ प्लीज़ आप सभी लोग उससे देखो और जितना हो सकता है शेयर करो, ताकि जिसने भी ऐसा किया है ना उसे पनिशमेंट मिले जल्द से जल्द, और पारस को भी जल्द से जल्द इंसाफ मिले उसके साथ जो भी हुआ है। जिसने भी ऐसा किया है ना वो बहुत ही जेलस करते हैं, बहुत ही। पारस को आगे बढ़ते हुए देख कर ना वो बहुत ही जेलस होते हैं, बहुत ही। और मैं तो यही दुआ करती हूँ ना, वही दिल से बद दुआ है ना कि वो उसे इतना पनिशमेंट मिले, इतना पनिशमेंट मिले कि क्या ही बोलो। पारस फेमस हो चुके हैं, उसको हर कोई बहुत पसंद करते हैं, मैं भी उनको बहुत पसंद करती हूँ। और वो फेमस हो चुके हैं, उनको हर कोई जानता है, हर कोई। और क्यों पहचानते हैं उसको हर कोई? हर कोई क्यों उसको पसंद करते हैं? क्योंकि उसने इतनी मेहनत करी, इतनी मेहनत करी और वो इस मुकाम तक पहुँचे हैं। उसने खुद को इस मुकाम तक पहुँचाया है। कैसे? मेहनत करके। जिसने भी ऐसा किया, मैं उनको यही बोलना चाहूँगी कि आप भी मेहनत करो, आप भी मेहनत करो तो आप भी पारस के जैसे उस मुकाम तक पहुँच पाओगे, ना कि किसी को मारकर। तो सभी लोग कह रहे हैं कि डाकू ने किया है और डाकू कह रहे हैं कि डाकू ने नहीं किया है। गाइस आप लोग तो जानते हैं कि चोर कभी खुद को चोर नहीं कहते। क्या पता डाकू ने भी क्या होगा। वैसे भी जिसने भी किया है ना, पनिशमेंट तो उसे मिलना ही चाहिए और जल्द से जल्द सभी लोगों के सामने आना चाहिए कि किसने किया है ये, और पारस को इंसाफ मिलना चाहिए जल्द से जल्द।